गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं अंजू श्रीवास्तव हिंदी ई क्लासेस में आप सबका वेलकम है। तो स्टूडेंट्स, अब तक मैंने आपको वाच्य के बारे में बताया। आज लेसन टू वाच्य के बारे में, अब मैं आपको वाच्य के प्रयोग के बारे में बताऊंगी। तो वाच्य में आपको मैंने बताया ही था कि वाच्य तीन प्रकार के होते हैं, कर्तृवाच्य, कर्मवाच्य और भाववाच्य। तो एक बार फिर आपको मैं रिमाइंड करवा देती हूँ कि जिस वाक्य में कर्ता का सीधा प्रभाव क्रिया पर पड़ता है, यानी क्रिया के लिंग और वचन दोनों कर्ता पर निर्भर करते हैं, उस वाक्य को कर्मवाच्य कहते हैं। जैसे राम पुस्तक पढ़ता है, इसमें कर्ता राम पुल्लिंग है, कर्म पुस्तक स्त्रीलिंग है, क्रिया पढ़ना पुल्लिंग है, अतः ये कर्ता के अनुसार ही पुल्लिंग में है। इसी तरह दूसरा उदाहरण देखिए, सीता अखबार पढ़ती है, यहाँ कर्ता सीता स्त्रीलिंग है, कर्म अखबार पुल्लिंग है, क्रिया पढ़ती है स्त्रीलिंग है, अतः यहाँ कर्ता के अनुसार ही क्रिया स्त्रीलिंग में है। तीसरा उदाहरण, बच्चे पुस्तक पढ़ते हैं, कर्ता बच्चे बहुवचन है, कर्म पुस्तक एक वचन है, क्रिया पढ़ते हैं बहुवचन है। अतः हम देखते हैं कि यहाँ क्रिया कर्ता के अनुसार बहुवचन में है, अर्थात क्रिया कर्ता के अनुसार ही अपने रूप बदल रही है, तो उसे कर्तवाच्य कहते हैं। अब कर्मवाच्य, जिसे हम पैसिव वॉइस भी कहते हैं, तो कर्मवाच्य वो वाच्य होता है जिस वाक्य में कर्म का सीधा प्रभाव क्रिया पर पड़ता है, यानी क्रिया का लिंग और वचन दोनों कर्म पर निर्भर करते हैं, उसको कर्मवाच्य कहते हैं। जैसे राम से पुस्तक पढ़ी जाती है, यहाँ कर्ता राम पुल्लिंग है, कर्म पुस्तक स्त्रीलिंग है, तो क्रिया पढ़ी जाती है भी स्त्रीलिंग है, अर्थात क्रिया कर्म के अनुसार स्त्रीलिंग में है। इसी तरह दूसरा उदाहरण देखिए, सीता से अखबार पढ़ा जाता है, तो यहाँ कर्ता सीता स्त्रीलिंग है, कर्म अखबार पुल्लिंग है और क्रिया पढ़ा जाता है पुल्लिंग है। अतः यहाँ हम देख रहे हैं कि यहाँ क्रिया कर्म के अनुसार पुल्लिंग में है। अब हम आते हैं अपने तीसरे वाच्य भाववाच्य में। भाववाच्य वो होता है जिस वाक्य में कर्ता या कर्म नहीं अपितु भाव की प्रमुखता होती है, उसे भाववाच्य कहते हैं। जैसे राम से पढ़ा नहीं जाता, तो जहाँ पर कोई कार्य अचानक हो जाता है वहाँ पर भी भाववाच्य होता है। जैसे प्याला टूट गया। ऐसी कोई सूचना जिसमें कर्ता का निश्चित ज्ञान नहीं होता है, वहाँ भी भाववाच्य होता है, जैसे पुस्तक लिखवा ली गई। तो जिस वाक्य में सामर्थ्य क्रिया का प्रयोग होता है, वहाँ भी भाववाच्य होता है, जैसे रावण से लड़ा नहीं जाता। तो स्टूडेंट्स, अब आपको वाच्य ठीक से समझ में आ गए होंगे। अब हम वाच्य के प्रयोग के बारे में जानते हैं। तो वाच्य तीन होते हैं तो उसी तरह से वाच्य के प्रयोग भी तीन होते हैं। फर्स्ट है कर्तारी प्रयोग, सेकंड है कर्माणी प्रयोग, थर्ड है भाव्य प्रयोग। आइए अब इनके बारे में जानते हैं। सबसे पहला कर्तारी प्रयोग। कर्तारी प्रयोग वहाँ होता है जब कर्त क्रिया जो है कर्ता के लिंग वचन और पुरुष के अनुसार क्रिया होती है तो वहाँ पर कर्तारी प्रयोग होता है। जैसे लड़का पत्र लिखता है, लड़कियाँ पत्र लिखती हैं। तो इन वाक्यों में लड़का एक वचन, पुल्लिंग और अन्य पुरुष है और उसके साथ क्रिया भी लिखता है, एक वचन, पुल्लिंग और अन्य पुरुष है। इसी तरह लड़कियाँ पत्र लिखती हैं, दूसरे वाक्य में कर्ता बहुवचन, स्त्रीलिंग और अन्य पुरुष है तो उसकी क्रिया भी लिखती है, बहुवचन, स्त्रीलिंग और अन्य पुरुष में है। तो ऐसे प्रयोगों को कर्तारी प्रयोग कहते हैं। अब दूसरा प्रयोग है कर्माणी प्रयोग। तो जब क्रिया कर्म के लिंग, वचन और पुरुष के अनुसार होती है तो वहाँ पर वो कर्माणी प्रयोग कहलाता है। जैसे उपन्यास मेरे द्वारा पढ़ा गया, छात्रों से निबंध लिखे गए, युद्ध में हजारों सैनिक मारे गए। तो एक बार चलिए मैं आपको फिर से कर्तारी और कर्माणी प्रयोग के बारे में बता देती हूँ कि कर्तारी प्रयोग जहाँ पर कर्ता परसर्ग रहित होता है, अर्थात उसमें कोई कारक चिन्ह नहीं होता है और वह कर्ता के अनुसार ही प्रयोग होती है। जैसे मोहन जाता है, मोहनी पढ़ती है, सीता गाएगी और गीता खेलेगी। कुछ अन्य उदाहरण देखिए, लड़कियाँ फूल चुनती हैं, माला पुस्तक पढ़ेगी आदि। कर्माणी प्रयोग देखिए, जहाँ पर कर्म क्रिया की अन्विति होती है, जहाँ पर कर्ता में ने, को आदि परसर्ग तो लगे होते हैं, लेकिन कर्म में कोई परसर्ग अर्थात कोई कारक चिन्ह नहीं लगा होता है, तो वहाँ क्रिया कर्म के अनुसार लगती है। अब हम अपने तीसरे प्रयोग पर आते हैं और हमारा तीसरा प्रयोग है भाव्य प्रयोग, कि जहाँ जब कर्ता में में कोई परसर्ग लगा हो या कर्म में कोई परसर्ग लगा हो तो क्रिया भाव के अनुसार सदा अन्य पुरुष, पुल्लिंग और एक वचन में होती है। जैसे राम ने रावण को मारा। तो भावे प्रयोग कर्तारी वाच्य की सकर्मक क्रियाएँ जब उनके कर्ता और कर्म के अनुसार दोनों में विभक्त होती हैं तो वहाँ पर भावे प्रयोग के अंतर्गत आती हैं। इसी प्रकार भाववाच्य की सभी क्रियाएँ भी भावे प्रयोग के अंतर्गत मानी जाती हैं। जैसे अनीता ने बेल को सींचा, लड़कों ने पत्र को देखा, लड़कियों ने पुस्तकों को पढ़ा, अब उससे चला नहीं जाता। तो इन क्रियाओं में हम देखते हैं कि इन वाक्यों की क्रियाओं के जो लिंग वचन है वो पुरुष ना तो कर्ता के अनुसार हैं ना ही कर्म के अनुसार हैं, अपितु वे एक वचन, पुल्लिंग और अन्य पुरुष हैं और वे इस तरह से के प्रयोग जो हैं वो भावे प्रयोग कहलाते हैं। तो स्टूडेंट्स, अब इन प्रयोगों में जो मुख्य बात है कि कौन सा प्रयोग किस वाच्य में किया जाता है, वो अब मैं आपको बता रही हूँ कि वाच्य से इनका क्या संबंध है और इनका प्रयोग करते समय निम्नलिखित बातों का ध्यान रखना चाहिए। जैसे कर्तवाच्य के वाक्यों में हमेशा कर्तारी प्रयोग, कर्माणी प्रयोग और भावे प्रयोग तीनों ही तरह के प्रयोग संभव हो सकते हैं, जबकि कर्मवाच्य के वाक्यों में केवल कर्माणी प्रयोग और भावे प्रयोग ही हो सकते हैं, क्योंकि अकर्तवाच्य के वाक्य होने के कारण यहाँ पर कर्ता के बाद से या द्वारा लगाया जाता है तो इसमें कर्तारी प्रयोग नहीं हो पाता है। फिर थर्ड है, भाववाच्य में केवल भावे का ही प्रयोग होगा, क्योंकि कर्ता के बाद से या द्वारा होता है और अकर्मक क्रिया होने के कारण कर्म नहीं होता है, तो इसमें कर्माणी प्रयोग भी नहीं हो सकता। तो ओके स्टूडेंट्स, अब आज की क्लास समाप्त होती है। नेक्स्ट क्लास में हम फिर मिलेंगे। तो अब तक मैंने आपको जो पढ़ाया है उस उसको अपनी प्रैक्टिस शीट को और जो भी आपको अपने स्क्रीन पे कंटेंट दिख रहा है उसे अपनी फेयर कॉपी में नोट करिए। Stay home and take care.